गुड मॉर्निंग साथियों सुबा की बहुत ही बहतरे नवकरी के साथ आज मैं हाजिर हूँ तो चली आज हम बात करें सुबा की नवकरी के साथ तो देखिए साथियों कार्यला सहायक संचालक मचली पालन कलेक्टरेट परिसर कमरा नंबर चोबी जिला बिजापुर 36 गर के अंतरगत भरती निकली गई है यह जो भरती है साथियों आप देख पाएंगे स्क्रीन पर आपको सो हो रहा है समीदा भरती के लिए जो विज्यापन है ठीक है तो जिला बिजापुर के अंतरगत विकास खन इस्तरी विभागी कार्यपालिक मैदानी आमलोच्च जो मतश्य रिक्षक के वर्स भरवरी 2022 के रिक्तियां होने के कारण राज्य पोशित दखी जो मतश्य विभाग है मचली पालन विभाग है वहाँ पर आपका तीन पदों पर भरती होना है बड़ा पद है साथियों 25,000 रुपए आपको वेतन मान प्रदान किया जाएगा जी हाँ यदि आप योगी हैं तो बिल्कूल आविदन करें यदि आप इच्चुक साथियों आविदन करना चाहते हैं तो एक बात याद रखें ये समीदा भरती है तो समीदा भरती के लिए पात्र आविदकों से जो है आविदन पत्र आमंत्रित किया जाता है जिसके सहायक संचालक मचली पालन जिला बीजापूर 36 गड़ में दिनांग 5 जनवरी 2023 तक थीक है 5 जनवरी 5 जनवरी 2023 तक आवेदन करने की तीथी निधाय की गई है यदि आप इच्चु के साथ ही हो तो 5 जनवरी 2023 साम साड़े 5 बजे तक संबंधित पद के विरुद्ध भरती है तूँ सैक्षरी के वम अवस्यक दस्तावेजों के साथ निर्धारित आवेदन पत्र को एक सेट स्वप्रमारित छाया प्रतियों के साथ निर्धारित समय तक प्रस्तूत करना अरिवारी है तो यदि आप योग्य है तो बिल्कुल आवेदन करें मतश्य निरिक्षक के प्रस्विक्रित किये गए हैं वेतनमान है 25,000 रुपए तीन पदों पर भरती होना है जिला खनिज न्याज संस्थान के अंतरगत आपकी ये जो पद है भरे जाएंगे अब सैक्षरी की योग्यता की बात कर साथ हो तो मतश्य निरिक्षक के लिए देखिए बिएव एस्सि या बियस्सि होना चाहिए निदुर्दर ना ठीक है जो आप पी चले प्रस्य यह तो यह थी ज़िक्य कर सकते हैं मत्तर से निरिक्षकों के प्रदोपी भरती के लिए शक्षरिक योग्यता इसमें दो पर्षेंटेज बेश से होगा साथ हो यदि आपका बीएसी में अच्छा अंक है अच्छा नंबर है तो आप याद जरूर फाम बरें 75 परतिसत आपका बीएसी के रिजल्ट से मिलेंगा औ और आपका पाच अंक अनुभाव के लिए मिलेगा ठीक है इस तरह से आपका जो पर इस ठापना है होगी इसमें 20 अंक इंटर्व्यू का भी होगा तो यदि आप योग्य हैं तो बिल्कुल इन पर्दों के लिए आविदन कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए इनके जो